हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कंवरपाल सिंह और आज हम अध्ययन करने वाले हैं यायावर साम्राज्य के ऊपर और ये इसके ऊपर हमारा सेवन्थ वीडियो है। और यदि हम बात करें EMRS PGT history की तो ये इसके ऊपर हमारा एटीन्थ वीडियो है। यदि इससे पहले वाले वीडियो नहीं देखे तो उनका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। और आज हम अध्ययन करने वाले हैं यायावर साम्राज्य या हम कह सकते हैं मंगोल साम्राज्य से संबंधित जो महत्वपूर्ण तिथियां हैं और उनसे जो संबंधित जो घटनाएं हैं उनके संबंध में आज हम अध्ययन करने वाले हैं। इसके अतिरिक्त हम यायावर साम्राज्य से संबंधित जो महत्वपूर्ण शब्दावली है उसके संबंध में भी हम चर्चा करेंगे। और ये हमारा यायावर साम्राज्य के ऊपर लास्ट वीडियो है। नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे तीन वर्ग, जो हमारा World History का टॉपिक है, तीन वर्ग या थ्री ऑर्डर्स, उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यायावर साम्राज्य से संबंधित जो महत्वपूर्ण तिथियां और उनसे जो संबंधित घटनाएं हैं उनके ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। तो देखिए, यायावर साम्राज्य की जो स्थापना की थी वह की थी चंगेज खां ने और चंगेज खां के बचपन का नाम था तैमुजिन और तैमुजिन का जन्म हुआ था लगभग ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में। ग्यारह सौ साठ से लेकर ग्यारह सौ सत्तर के जो दशक थे, ये दो दशक थे, ये तैमुजिन के दासता और संघर्ष का वर्ष था। देखिए इस समय में क्या होता है, तैमुजिन के जो पिता है उनकी हत्या कर दी जाती है, तैमुजिन को बंदी बना लिया जाता है और बंदी बना के इनको दास बना लिया जाता है। और जब तैमुजिन का विवाह होता है बोरते नामक महिला से, तो इस बोरते नामक महिला का भी अपहरण कर लिया जाता है। तो ये जो टाइम था तैमुजिन का, ये टाइम है, ये दासता और संघर्ष का टाइम है तैमुजिन का। अब हम चर्चा करते हैं ग्यारह सौ अस्सी से नब्बे के दशक की चर्चा करते हैं। तो देखिए ये जो टाइम था ये तैमुजिन के संधि और संबंधों का काल था। इस टाइम पीरियड में जो तैमुजिन होता है ये बहुत सारे मित्र बनाता है। इसमें जो सबसे पहला नाम आता है वह आता है बेगुरेचू का। बेगुरेचू इसका बहुत अच्छा मित्र था और अंत तक इसके साथ रहता है। दूसरा नाम आ जाता है जमुका का। जमुका इसका सगा भाई था और सगे भाई को मंगोल परंपरा में आंडा कहा जाता था। ये पहले इसका मित्र था और बाद में इसका शत्रु बन जाता है। तीसरा नाम आ जाता है तुगरिल खां का। ये कैराइट कबीले का शासक था और इसे ओंग खां के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर जो तैमुजिन होता है अनेक लोगों से संधि और संबंध बनाता है और इसके पश्चात वह अपनी पत्नी बोरते को आजाद करवाता है। अब हम चर्चा करेंगे चंगेज खां के विजय और विस्तार के काल की चर्चा करेंगे। देखिए चंगेज खां का विजय और विस्तार का जो काल होता है ये बारह सौ तीन से सत्ताईस ईस्वी के मध्य में माना जाता है और इसको भी हम दो भागों में डिवाइड कर लेंगे, जिसमें से पहला आ जाता है बारह सौ तीन से छह ईस्वी के मध्य में और दूसरा जो टाइम पीरियड है वह आ जाता है बारह सौ छह से सत्ताईस ईस्वी के मध्य में। तो देखिए बारह सौ तीन से छह ईस्वी के मध्य में क्या करता है चंगेज खां, ये जो कबीले होते हैं, मंगोल जो कबीले होते हैं उनको पराजित करता है और उनको एकत्रित करता है। बारह सौ छह के बाद में यह अपने साम्राज्य विस्तार की ओर निकल पड़ता है और बारह सौ छह ईस्वी में ही तैमुजिन को चंगेज खां की उपाधि दी जाती है, जिसका अर्थ होता है सार्वभौम शासक। और ये जो उपाधि है ये उपाधि दी जाती है किरलताई के द्वारा दी जाती है। किरलताई है ये मंगोल जो सरदार होते थे, कबीलों के जो सरदार होते थे, उनकी सभा को किरलताई कहा जाता था। और यह किरलताई 1206 ईस्वी में तैमुजिन को चंगेज खां की उपाधि प्रदान करती है और इसे सार्वभौम शासक घोषित कर देती है। 1206 से और 27 ईस्वी के मध्य में जो चंगेज खां होता है, चीन और ख्वारिज्म जैसे प्रदेश को पराजित करता है। 1227 ईस्वी में चंगेज खां की मृत्यु हो जाती है। देखिए, चंगेज खां की मृत्यु होती है उससे पहले ही चंगेज खां क्या करता है कि अपने साम्राज्य का जो बंटवारा है वो चार भागों में कर देता है, अपने चार पुत्रों में कर देता है। और चंगेज खां का जो बड़ा बेटा होता है फर्स्ट नंबर का, उसे मिलता है रूस का स्टेपी प्रदेश मिलता है। सेकंड नंबर का जो बेटा होता है चगताई, इसे तुरान का स्टेपी क्षेत्र और पामीर के पहाड़ का उत्तरी क्षेत्र मिलता है। अपने तीसरे नंबर का जो बेटा होता है ओगेदेई, इसको यह अपना उत्तराधिकारी घोषित करता है और यह महान खान की उपाधि धारण करता है। यह अपनी जो राजधानी है ये कराकोरम में स्थापित करता है। चौथे नंबर का जो बेटा होता है तोलोय, इसको अपनी जो पैतृक भूमि होती है मंगोलिया, वो मिलती है। तो चंगेज खां के बाद में जो शासक बनता है वह बनता है ओगेदेई, इसके तीसरे नंबर का बेटा। देखिए, मंगोल साम्राज्य में 1227 से और 1260 ईस्वी के मध्य का जो टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड में तीन महान खानों का शासन होता है और यह जो टाइम पीरियड है ये मंगोल एकता की स्थापना करने के लिए जाना जाता है। इन तीन महान खानों में जो पहला होता है वह होता है ओगेदेई। ये चंगेज खां का तीसरे नंबर का बेटा होता है, जिसे चंगेज खां अपना उत्तराधिकारी घोषित करता है। इसका जो टाइम पीरियड है ये 1227 से 41 ईस्वी के मध्य में रहता है। ओगेदेई की मृत्यु के बाद में ओगेदेई का बेटा होता है गोमुख, वह शासक बनता है। यह शासक बनता है 1246 से उनचास के मध्य में। तो यहाँ पर जो चोजी के उत्तराधिकारी होते हैं ये ओगेदेई को समर्थन करना बंद कर देते हैं, ओगेदेई या इसके उत्तराधिकारी को समर्थन करना बंद कर देते हैं। तो यहाँ पर जो शक्ति है चंगेज खां के सबसे छोटे बेटे के पास चली जाती है, तोलुई के पास, जिसे तलुई भी कहा जाता है। और तलुई का बेटा होता है मोंके, ये शासक बनता है 1251 से 60 ईस्वी के मध्य में। और इस टाइम पीरियड में साम्राज्य विस्तार के दो प्रमुख अभियान होते हैं। पहला जो अभियान होता है ये 1236 से 42 ईस्वी के मध्य में होता है। ये चंगेज खान का पोता होता है बाटू, और यहाँ पर जो बाटू होता है यह आक्रमण करता है रूस, हंगरी, पोलैंड और ऑस्ट्रिया पर आक्रमण करता है। दूसरा जो इनका विजय अभियान था ये 1253 से 1255 ईस्वी के मध्य में चलता है। यहाँ पर जो मोंके होता है ये ईरान और चीन पर दोबारा आक्रमण करता है। आगे हम देखेंगे कि 1260 ईस्वी में तलुई के दूसरे नंबर का जो बेटा होता है कुबलई खां, यह शासक बन जाता है और ये अपना राज्याभिषेक करवाता है पैकिंग में, और यहाँ पर ये महान खान की उपाधि धारण करता है। अभी हमने देखा कि 1227 से और जो 60 का जो टाइम है ये मंगोल एकता के लिए जाना जाता है। लेकिन 1260 के बाद में जो चंगेज खां के जो वंशज थे उनमें उत्तराधिकार को लेकर संघर्ष प्रारंभ हो जाता है और यहाँ पर जो मंगोल होते हैं वो अनेक वंशों में विभक्त हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो तीन वंश है वो प्रमुख हैं। यहाँ पर जो चंगेज खां का सबसे छोटा बेटा होता है तलुई, इसके वंशज तोलुइद कहलाते हैं और इसकी दो शाखाएं होती हैं। चीन में इसकी शाखा का नाम होता है युआन शाखा या युआन वंश होता है। ईरान में इसकी शाखा होती है इलखानी राज्य। तो यहाँ पर जो तलुई है, तलुई के वंशज है ये आगे जाकर दो शाखाओं में बढ़ जाते हैं, एक युआन शाखा में और दूसरी इलखानी शाखा में। चंगेज खां का जो सेकंड नंबर का बेटा होता है चगताई, ये उत्तरी तुरान के स्टेपी क्षेत्र जहां पर आधुनिक समय में तुर्किस्तान बसा हुआ है वो क्षेत्र इसके हिस्से में आता है। चंगेज खां का जो सबसे बड़ा बेटा होता है इसके वंशज हैं ये गोल्डन होर्ड के नाम से जाने जाते हैं। इनका जो साम्राज्य होता है ये रूस के स्टेपी क्षेत्र में होता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि चंगेज खां के जो वंशज हैं ये तीन भागों में बढ़ जाते हैं और जो इसका तीसरे नंबर का जो बेटा होता है ओगेद, इसके जो वंशज हैं ये पराजित हो जाते हैं और आगे जाकर तलुई वंश में मिल जाते हैं, या हम कह सकते हैं तोलुई जो शाखा होती है उसमें जाके सम्मिलित हो जाते हैं। देखिए इसको हम मैप की सहायता से समझने का प्रयास करते हैं कि चंगेज खां का जो सबसे बड़ा बेटा होता है इसके जो वंशज हैं ये गोल्डन होर्ड के नाम से जाने जाते हैं और इसका जो साम्राज्य होता है ये रूस का जो स्टेपी प्रदेश होता है वहां पर स्थित होता है। चंगेज खां का जो दूसरा नंबर का बेटा होता है चगताई, चगताई का जो साम्राज्य है यह है आधुनिक जो तुर्किस्तान है यहाँ पर बसा हुआ था। चंगेज खां के तीसरे नंबर का बेटा होता है ओगेदेई। तो देखिए ओगेदेई के जो वंशज है ये तलुई में जाके मिल जाते हैं। तलुई जो शाखा होती है चंगेज खां के जो सबसे छोटा बेटा होता है उसकी शाखा में जाके सम्मिलित हो जाते हैं। और यहाँ पर जो तलुई होता है इसकी दो शाखाएं होती है, एक युआन शाखा और दूसरी होती है इलखानी शाखा। तो यहाँ पर जो युआन शाखा है इसका शासन होता है आधुनिक जो चीन बसा हुआ है वहां पर होता है और यहाँ पर जो महान खान है इससे तात्पर्य होता है कुबलई खां से। दूसरी जो इसकी शाखा होती है इलखानी शाखा, इसका साम्राज्य होता है ईरान के आसपास। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं चंगेज खां का जो सबसे बड़ा बेटा होता है चोजी, उसकी शाखा के संबंध में हम चर्चा करते हैं, जिसके वंशज जोजिद कहलाते हैं या इन्हें गोल्डन होर्ड के नाम से भी जाना जाता है, अर्थात सुनहरा गिरोह। यहाँ पर बारह सौ सत्तावन से सड़सठ ईस्वी के मध्य में बाटू जो कि चोजी का बेटा होता है और इसका बेटा होता है बरके, इसका शासनकाल होता है। देखिए जो गोल्डन होर्ड थे ये पहले ईसाई धर्म को अपनाते हैं और उसके बाद में ये इस्लाम धर्म को अपनाते हैं। इसके अतिरिक्त गोल्डन होर्ड के द्वारा मिस्र के साथ में मैत्री संबंध स्थापित किए जाते हैं और ये मैत्री संबंध स्थापित किए जाते हैं इलखान के विरुद्ध। यहाँ पर इलखान है ये ईरान में स्थित है और ये तलुई वंश की शाखा है। इसके अतिरिक्त पंद्रह सौ ईस्वी में चोजी के सबसे छोटे बेटे सिवान के जो वंशज हैं सैयबानी खान, इनके द्वारा तुरान पर आधिपत्य स्थापित किया जाता है।
अब हम चर्चा करते हैं तोलुई शाखा की। तोलुई शाखा आगे चलकर दो भागों में विभक्त हो जाती है, जिसमें से एक आ जाती है युआन शाखा। युआन शाखा का जो अंत है ये तेरह सौ अड़सठ ईस्वी में हो जाता है। दूसरी जो इसकी शाखा थी यह थी इल्खानी शाखा थी। इल्खानी शाखा के द्वारा बारह सौ अट्ठावन ईस्वी में बगदाद पर अधिकार किया जाता है, साथ ही अब्बासी खिलाफत का अंत किया जाता है। मोंके के जो छोटे भाई होते हैं हुलेगु, इनके अधीन ईरान में इल्खानी राज्य की स्थापना की जाती है। इसी के साथ में चोजी के वंशज और इल्खान के मध्य में संघर्ष शुरू हो जाता है। बारह सौ पचानवे से तेरह सौ चार ईस्वी के मध्य में ईरान में जो इल्खानी शासक है गजन खान, इसका शासन प्रारंभ हो जाता है। तो देखिए गजन खान है ये पहले बौद्ध धर्म ग्रहण करता है और उसके बाद में इस्लाम धर्म में अपना जो धर्म है वो स्थानांतरित कर लेता है। और इसके पश्चात धीरे धीरे जो अन्य इल्खानी सरदार थे वो भी अपना धर्म है वो बदल लेते हैं और ये सभी इस्लाम धर्म को स्वीकार कर लेते हैं। देखिए तेरह सौ सत्तर से चौदह सौ पाँच ईस्वी के मध्य में तैमूर का शासन होता है और तैमूर ने चगताई वंश से अपने वैवाहिक संबंध स्थापित किए और उसी के आधार पर यह अपने आप को चंगेज खां का वंशज बताता है और इसने स्टेपी क्षेत्र में एक साम्राज्य की स्थापना की। उसके बाद में हम चर्चा करते हैं बाबर की। देखो यहाँ पर बाबर की चर्चा इसलिए की गई है कि बाबर पितृपक्ष से तो ये वंशज होता है चंगेज खां का, और यदि हम बात करें मातृपक्ष से तो मातृपक्ष से ये तैमूर का वंशज होता है। तो यहाँ पर जो बाबर होता है ये पिता पक्ष से चंगेज खां का वंशज होता है और मातृपक्ष से तैमूर का वंशज होता है। इसका शासनकाल होता है चौदह सौ पचानवे से पंद्रह सौ तीस ईस्वी के मध्य में और इसने भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। इसने पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में दिल्ली का शासक होता है इब्राहिम लोदी, उसको पराजित करता है और इसके साथ ही दिल्ली और आगरा पर अपना अधिकार स्थापित कर लेता है। अब हम जो आधुनिक मंगोलिया है इसकी हिस्ट्री को एक बार संक्षिप्त में जान लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो मंगोलिया देश है इसके उत्तर में तो रूस स्थित है और इसके तीन तरफ पश्चिम, दक्षिण और पूर्व में चीन स्थित है और ये है मंगोलिया। आधुनिक जो मंगोलिया देश है ये वह है और यही चंगेज खां की मातृभूमि रहा था। और यहाँ पर यदि हम मंगोलिया की बात करें तो देखिए बारह सौ छह ईस्वी में चंगेज खां के द्वारा साम्राज्य की स्थापना की गई थी। चंगेज खां के बाद में इसके पुत्रों के द्वारा इस साम्राज्य का विस्तार किया गया। लेकिन जब युआन वंश का अंत होता है, चीन के अंदर जो तलुई वंश की शाखा होती है इसका जब अंत होता है तो ये मंगोल है ये अपनी पुरानी परंपरा में लौट आते हैं, अर्थात पुराने तरीके से ये रहना खाना शुरू कर देते हैं। इसके बाद में सोलहवीं व सत्रहवीं शताब्दी में, सोलहवीं या सत्रहवीं शताब्दी में तिब्बत के जो बौद्ध धर्म होता है इसका इन पर प्रभाव होता है। और इसके बाद में सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में चीन के जो मंचुआ लोग होते हैं ये मंगोलिया पर विजय प्राप्त कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर चीन का एक प्रमुख वंश होता है क्विंग राजवंश, और क्विंग राजवंश के लोगों को ही मंचू कहा जाता था। इन मंचू लोगों के द्वारा सत्रह ईस्वी में मंगोलिया पर विजय प्राप्त कर ली जाती है, लेकिन 1911 ईस्वी में इस वंश का अंत हो जाता है और इसी के साथ ही जो मंगोलिया है ये अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कर देता है, लेकिन ये अपने आप को गणराज्य घोषित करता है 1921 में। तो 1921 से लेकर और 1945 ईस्वी तक यह संघर्ष करता है अंतर्राष्ट्रीय मान्यता के लिए। जैसे ही ये क्विंग राजवंश से मुक्त होता है वैसे ही ये प्रभाव में आ जाता है रूस के प्रभाव में। रूस के प्रभाव से ये मुक्त होता है 1989 को और 1990 में यहाँ पर एक लोकतांत्रिक क्रांति होती है और इस क्रांति के फलस्वरूप यहाँ पर बहुदलीय लोकतंत्र की स्थापना होती है और इस प्रकार उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में मंगोलिया का संविधान बना। और मंगोलिया जो देश है इसकी जो वर्तमान में जो राजधानी है यह है उलान बतौर। तो ये मंगोल साम्राज्य से संबंधित महत्वपूर्ण तिथियां हो गई। अब हम चर्चा करेंगे मंगोल साम्राज्य से संबंधित जो महत्वपूर्ण शब्दावलियां हैं उनके ऊपर हम चर्चा करेंगे। इसमें जो पहला शब्द आ जाता है वह है यायावर। तो देखिए यहाँ पर यायावर से तात्पर्य होता है ऐसे व्यक्ति जो भोजन की तलाश में एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते रहते हो, या हम इन्हें घुमक्कड़ या खाना बदोश भी कह सकते हैं। दूसरा यहाँ पर शब्द दिया हुआ है बर्बर। तो देखिए बर्बर शब्द का प्रयोग है ये जो चीन है, रूस है, या हम कह सकते हैं पूर्वी यूरोप है और ईरान के लोगों ने इन मंगोल लोगों के लिए प्रयुक्त किया गया। तो पहले इस बर्बर शब्द का अर्थ हम जानते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो बर्बर शब्द है ये एक अंग्रेजी का वर्ड है बारबेरियन, इसी का हिंदी रूपांतरण है। और इस शब्द की उत्पत्ति हुई थी यूनानी भाषा का एक शब्द है बारबरोस, इससे हुई थी। और यहाँ पर जो बारबरोस शब्द का प्रयोग होता था गैर यूनानी लोगों के लिए, क्योंकि यूनान के जो लोग होते थे उनको जो गैर यूनानी जो लोग होते थे उनकी भाषा बर्बर के समान लगती थी, इसीलिए उन्हें बारबरोस कहा जाता था। बाद में अंग्रेजी में इसे बारबेरियन कहा जाने लगा और बाद में रोमनवासी बर्बर शब्द का प्रयोग जर्मन जनजातियां जैसे गौल है, हुण है, उनके लिए करते हैं। नेक्स्ट जो शब्द दिया हुआ है वह है स्टेपी प्रदेश। तो देखिए स्टेपी प्रदेश से तात्पर्य होता है वृक्षहीन खुले घास के मैदान, जो विशाल मैदान होते हैं और ये पाए जाते हैं मध्य एशिया में। इस प्रदेश में जलवायु ग्रीष्म ऋतु में तो गर्म होती है और शीत ऋतु में ठंडी होती है। तो यहाँ पर जो तापमान का अंतर है ये बहुत ज्यादा पाया जाता है। वार्षिक वर्षा है ये हमेशा यहाँ पर औसत से कम होती है। इसी वजह से यहाँ के जो लोग थे वो खेती ना करके पशुपालन करते थे। दूसरा यहाँ पर शब्द दिया हुआ है जर। तो देखिए जो मंगोल निवासी थे ये एक तंबू जैसी संरचना में रहते थे और इस तंबू जैसी संरचना को जर कहा जाता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर वर्ड दिया हुआ है वह दिया हुआ है कुरिलताई। तो यहाँ पर जो कुरिलताई होती थी ये मंगोल कबीले के जो सरदार होते थे उनकी एक सभा होती थी और इसी सभा ने 1206 ईस्वी में तैमूजिन को चंगेज खां की उपाधि प्रदान की थी। और इस कुरिलताई में जो भी निर्णय लिए जाते थे ये सामूहिक रूप से लिए जाते थे, जैसे कि परिवार के सदस्यों में राज्य की भागीदारी हो, राज्य के भविष्य का निर्माण हो, सैन्य अभियान हो, लूट के माल के बंटवारे संबंधित जितने भी निर्णय यहाँ पर लिए जाते थे ये सामूहिक रूप से लिए जाते थे और बहुमत के आधार पर लिए जाते थे। नेक्स्ट जो शब्द दिया हुआ है वह दिया हुआ है तुमन। तो देखिए चंगेज खां ने जो अपनी सेना का गठन किया था ये दशमलव पद्धति के आधार पर किया था और इस दशमलव पद्धति में सैनिकों को दस के गुणक की इकाई में रखा जाता था, जैसे दस है, सौ है, हजार है और दस हजार है। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ी इकाई होती थी वह दस हजार की होती थी और इसे कहा जाता था तुमन। और इस तुमन में अनेक कबीले और कुलों के लोग शामिल होते थे। नेक्स्ट जो वर्ड दिया हुआ है वह है नोयान। देखिए चंगेज खां ने कुछ नई सैनिक टुकड़ियां बनाई और इन सैनिक टुकड़ियों को चंगेज खां अपने पुत्रों के अधीन रखता है और यहाँ पर जो कप्तान नियुक्त किए जाते हैं उन्हें नोयान कहा जाता था। अगला जो वर्ड दिया हुआ है वह दिया हुआ है उलुस। तो देखिए चंगेज खां क्या करता है, अपने मरने से पहले अपने साम्राज्य का बंटवारा चार भागों में कर देता है, अपने चार पुत्रों के मध्य में। तो जो इनको भूभाग प्राप्त होता है उसे उलुस कहा जाता है। और यहाँ पर जो उलुस शब्द है इसका मूल अर्थ निश्चित भूभाग से नहीं होता था, क्योंकि इस भूभाग में परिवर्तन होते रहते थे। नेक्स्ट जो वर्ड दिया हुआ है यहाँ पर वह दिया हुआ है तामा। तो देखिए चंगेज खां के द्वारा अपने राजकुमारों के लिए अलग-अलग सैन्य टुकड़ियों का निर्धारण किया गया था और इन्हीं सैन्य टुकड़ियों को तामा कहा जाता था। और यहाँ पर जो तामा होती थी ये प्रत्येक उलुस में तैनात होती थी। नेक्स्ट जो यहाँ पर वर्ड दिया हुआ है वह दिया हुआ है कुबकुरकर। तो देखिए चंगेज खां के द्वारा संचार के लिए एक पद्धति बनाई गई थी और उस पद्धति का नाम था हरकारा पद्धति। इस पद्धति के अंतर्गत क्या किया जाता था, एक निश्चित दूरी में सैनिक चौकियों का गठन किया जाता था और इन सैनिक चौकियों का मुख्य कार्य होता था जल्द से जल्द जो संदेश है वह राजा तक पहुंचाना। और इस संचार पद्धति की व्यवस्था के लिए मंगोल लोगों से जो कर लिया जाता था उस कर को कहा जाता था कुबकुर कर। इस कर के अंतर्गत जो मंगोल लोग होते थे अपने घोड़े या जो पशु होते थे इनका दसवां हिस्सा ये प्रदान करते थे। नेक्स्ट जो वर्ड दिया हुआ है वह है पेजा और जैरेज। तो देखिए पेजा और जैरेज है ये मंगोल साम्राज्य में यात्रियों की सुरक्षा के लिए एक पास जारी किए जाते थे और उन पास को ही कहा जाता था पेजा और जरेज कहा जाता था। फारसी भाषा में तो इनको पेजा कहा जाता था और मंगोल भाषा में इनको जरेज कहा जाता था। और इस पास के बदले में जो यात्री होते थे वो एक कर देते थे और उस कर को बाज कहा जाता था। नेक्स्ट जो वर्ड दिया हुआ है वह है यास या यसाक। तो देखिए चंगेज खां की जो कानून की जो संहिता थी उसे यास या यसाक कहा जाता है, जिसमें आखेट के व्यवस्थापन, सेना के संगठन, डाक तंत्र संबंधी नियम होते थे। इस वीडियो में हमने यायावर साम्राज्य से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण तिथियां और उनसे संबंधित जो घटनाएं थी उनके संबंध में चर्चा की, साथ ही जो महत्वपूर्ण शब्दावलियां थी उनके संबंध में हमने चर्चा की। देखिए इस वीडियो के जो पीडीएफ नोट्स हैं यह यायावर साम्राज्य के संपूर्ण जो क्लास नोट्स हैं वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे। और इस वीडियो या इस क्लास से संबंधित यदि आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे डायरेक्ट डीएम कर सकते हैं। हमारा जो इंस्टाग्राम और जो टेलीग्राम चैनल है दोनों के लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.